सागर जिले में फिशले कुई दिनों से स्मार्ट शीटी प्रोजेक्ट के तहट लाखा बन जारा जिल को शुद्धिकरण और सुन्दरिकरण काम किया जा रहा है जिसको लेकर मंगलवार को नगर विधायक सेलेंजेन तालाब का निरिशन करने पहुचे विधायक के साथ साथ नगर निगम आयोक तार पहिरवार और स्मार्ट शीटी सीओ रहोल सीहीं भी मोजुद थे तालाब में चल रहे सिल्ट के काम को देखते हुए नगर विधायक सेलेंजेन ने कहा कि तालाब सुन्दरिकरण को लेकर एक प्रोजेक्ट लगभग 18 महीने का ह तक्रीबन दो साल बाद शेहर वासियों के लिए एक सुन्दर जील देखने को मिलेगी इस जील के किनारे करीब 16 घाड बनाने का प्रोजेक्ट भी है बहुत जल्द इसका काम भी पूरा किया जाएगा अभी फिलाल शेहर की नालियों के गंदे पाने को शिप्ट करने की भी प्रोजेक्ट है जील्किंग और लेक फ्रंट डबलमेंट का वो अब रातल पे शुरू हो गया है अभी तक सारी के सारी ड्राइंग और डिजाइन जो है वो पार्ट कुगा हुआ है और अब रातल पे काम हम लोगों ने शुरू कर लिया है आपको जुतरा होगा कि बड़ी तक सिर्शन क्या में डंपर लगे हुए होए हैं हाइड्रामशीन कोई सबस्क्राइशन मचीन है और लगबग पॉइंट 9 मीटर जो है हमें डिसिल्ट करना है और ग densel Turn करनें के साथ साथ यह जो तालीजद नालेव владling पूरे शहर के ढंद पानी को लेके आ रहे हैं उस पानी उस गंदे पानी को तालाब में जाने से रोकने के लिए तालाब के पैरिफेरल लॉंग दा लेक एक पाइप हम लोग डालेंगे उस पाइप के माध्यम से उस गंदे पानी को पंप करके बाहर फेके गे हैड्रॉलिक गेट के ठूट और वह पानी के लिए और इरिगेशन के लिए के लिए अप्यंघ का लिया तो हम यहां से उस गंदे पानी का भी उप्यों करें गो ओस्ता पानी को हम लोग वेस्ट नहीं करेंगे में सोरसिंधा तीह देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें